वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन में ऑल को प्रेस कर दीजिए। नमस्कार, ट्रेन्स एंड ट्रैवल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपको लेकर के चल रहे हैं माला स्टेशन और दिखाएंगे कि माला स्टेशन पर क्या है ताज़ा हाल। आज के वहाँ पर निर्माण कार्य शुरू हो गया है, लेबर आ गई है और जैसा मैंने पूर्व में भी कई वीडियोस में आपको कहा था कि नवंबर से, यानी जब दीपावली और छठ पूजा बीत जाएगी उसके बाद नवंबर से आप मान के चलिए कि कार्यों में कुछ रफ्तार आते दिखेगी। विशेषकर पीलीभीत शाहगढ़ पैकेज तीन में हमारे जो अब सेक्शन रह गया है लगभग तेईस किलोमीटर का, इसमें कार्य रफ्तार पकड़ेंगे। तो फिलहाल हम लोग चल रहे हैं माला स्टेशन की तरफ। ये माला गांव है जो कि पीलीभीत टाइगर रिजर्व के अंतर्गत आता है और यहाँ पर सामने देख सकते हैं आप लेवल क्रॉसिंग यहाँ पर आ गई। ये वो रेल बेड है जो पूरा तैयार किया जा रहा है, जिससे कि ट्रैक आगे द्यूरी होते हुए पीलीभीत जंक्शन में जुड़ेगा और एक तरफ शाहगढ़ में जोड़ा जाएगा संदई हॉल्ट होते हुए। तो लगभग 22 किलोमीटर का ये जो सेक्शन है आप देख सकते हैं हम लोग चल रहे हैं। यहाँ आसपास काफ़ी घना वन क्षेत्र है और यहाँ पर कार्य शाम के चार बजे तक ही परमिशन मिली है, किया जाएगा। ये आप देख सकते हैं ट्रैक्टर आपको दिखा होगा, उसके पीछे ट्रॉली पर एक सामान लदा हुआ काफ़ी कुछ। और यहाँ पर अब स्टेशन दो प्लेटफॉर्म्स बनाए जाएंगे, तीन ट्रैक्स यहाँ पर डाले जाएंगे, क्योंकि पूर्व में इसको हॉल्ट बनाया जा रहा था, लेकिन फिर धरना प्रदर्शन स्थानीय लोगों ने काफ़ी किया। ब्रिटिश टाइम का ये स्टेशन है यहाँ पर और चूँकि डिस्टेंस भी काफ़ी हो जा रहा था पीलीभीत से शाहगढ़ के बीच में तेईस चौबीस किलोमीटर के अंदर ट्रेन क्रॉस कहीं नहीं हो पाती, तो इसलिए भी। और यहाँ पर जगह भी बहुत पर्याप्त थी। शुरू में भी मैंने आपको जब माला से वीडियो किया था तो दिखाया था कि यहाँ पर जगह बहुत है, लेकिन अब टाइगर रिजर्व के चलते कुछ नियमों में बदलाव हो जाता है। पूर्व में जैसा था उस प्रकार से परमिशन पहले नहीं मिल रही थी, लेकिन मुख्यमंत्री जी के इंटरवेंशन के बाद जब उन्होंने इसमें हस्तक्षेप भी किया तो यहाँ पर फिर से स्टेशन बनाने की कवायद शुरू हो गई है। हाइड्रा क्रेन सब पहुँच गई हैं यहाँ पर, मशीनें आप देख सकते हैं, मिक्सर यहाँ पर पहुँच गया है और दो प्लेटफॉर्म्स अब यहाँ पर, जैसा कि सुनने में आ रहा है कि दो प्लेटफॉर्म्स और एक बीच में रन थ्रू ट्रैक रहेगा, दो लूप लाइंस यहाँ पर डाली जाएंगी, जिसका निर्माण अब शुरू हो गया है। लेबर पहुँच गई है, सामने आप देख सकते हैं किस प्रकार से कार्य चल रहा है। इधर हम लोग अभी शाहगढ़ की दिशा में, मिलाने की दिशा में बढ़ रहे हैं। साफ़ सफाई यहाँ पर पहले ही काफ़ी कर ली गई थी, जो झाड़ियाँ तमाम उग आई थी, और अब देखिए नापजोख यहाँ पर चल रही है, नाप नपाई हो रही है कि कहाँ पर कौन सी चीज़ आएगी। और ऊंचा प्लेटफॉर्म यहाँ पर अब फुल लेंथ तैयार किया जाएगा ब्रॉडगेज के मानकों के अनुसार। स्टेशन की बिल्डिंग भी कुछ बन गई थी पहले, भवन, हालांकि अभी वो कुछ यूज़ में नहीं आ रहा है। तो मशीनें सब पहुंच गई हैं, लेबर आ गई है और धीरे-धीरे अब माला स्टेशन पर यहाँ पर कार्यों में रफ्तार आएगी। आप भी माला से अगर चाहें तो वीडियो बना करके हमको भेज सकते हैं चौरासी एक सौ सत्तर बीस तीन सौ बीस पर। अब यहाँ पर जनरेटर वगैरह की व्यवस्था की जा रही है। तमाम सारा देखिए आयरन का स्ट्रक्चर यहाँ पर पहुँच गया है, जो कि कंस्ट्रक्शन में यहाँ पर इस्तेमाल होगा। शेल्टर वगैरह बनाया जाएगा, प्लेटफॉर्म्स यहाँ पर प्रॉपर दो प्लेटफॉर्म्स बनाए जाएंगे, फुट ओवर ब्रिज बनेगा, पैदल पुल यहाँ पर उसका निर्माण होगा, फेंसिंग लगाई जाएगी और माला क्षेत्र में अंडरपासेस भी बनने हैं, उसमें कुछ अभी समय लगेगा, लेकिन अब कार्य धीरे-धीरे शुरू होते दिख रहे हैं। कुछ लेबर वापस आई है, तो इससे एक उम्मीद बंधी है कि अब कार्यों में रफ्तार आएगी, क्योंकि ये पैकेज तीन का जो पार्ट है बहुत डिले हो गया है इसमें।